Welcome friends हमारे YouTube channel R K nursing academy में। फ्रेंड्स बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है जो कि आने वाली सभी परीक्षाओं के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। फ्रेंड्स जितनी भी क्वेश्चन है सभी क्वेश्चन प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं और मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन है ये फ्रेंड्स। इसी तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं फ्रेंड्स, ठीक है। जितना हो सके आप लोग बेहतर तैयारी करें और ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग कमेंट बॉक्स में भी आंसर दें फ्रेंड्स, ठीक है। तो पढ़ें क्वेश्चन को। देखिए विटामिन दिया है एक तरफ और एक तरफ बीमारियां दी गई हैं, ठीक है। अब आपको ये पता होना चाहिए कि कौन सी विटामिन की कमी से कौन सी बीमारी होती है। अगर आपको पता नहीं है तो आप आंसर नहीं दे पाएंगे। इस वजह से आप जितना हो सके फ्रेंड्स रिवीजन करें। पढ़ें क्वेश्चन को। देखिए फ्रेंड्स विटामिन ए, अब यहाँ पे देखिए विटामिन ए है, बी है, डी है और के है। अब आपको अगर पता है तो देखिए पता होना चाहिए विटामिन ए से क्या होता है फ्रेंड्स, रतौंधी हो जाती है, ठीक है। विटामिन ए की कमी से रतौंधी होती है फ्रेंड्स, इसे नाइट ब्लाइंडनेस कहा जाता है, ठीक है, ऑप्शन ए। अब यहाँ पे दो है, दो का डी, अब दो का डी कहाँ पे है फ्रेंड्स, देख सकते हैं यहाँ पे किस ऑप्शन में दो का डी दिया है। तो फ्रेंड्स ये अब क्या बी और डी, इन दोनों में बी का डी, दो नंबर का डी दिया हुआ है, ठीक है, यहाँ पे दो। तो फ्रेंड्स ये तो यहाँ से तो अब बाकी तो जो ऑप्शन है वो तो गलत हो गए, ठीक है। अब यहाँ पे कौन कौन गलत हो गया, यहाँ पे ए भी आपका गलत हो गया और सी भी गलत हो गया। अब यहाँ पे हमको लड़ाई कहाँ पे करनी है, मेन मेन लड़ाई यहाँ पे आ गई अब आ, इस जगह, ठीक है, बी और डी में। अब यहाँ पे देखना है, ठीक है। अब यहाँ पे ये तो आपने मिला दिया दो का ए, सॉरी दो का डी, ठीक है। अब यहाँ पे सूखा रोग, सूखा रोग किससे होता है, कैल्सीफेरॉल से। तो यहाँ पे देखिए विटामिन डी, विटामिन डी की कमी से क्या होता है, सूखा रोग हो जाता है, हड्डियाँ टेढ़ी मेढ़ी हो जाती हैं, ठीक है। ये बच्चों में सूखा रोग होता है। और अगर एडल्ट की बात की जाए तो उनमें ऑस्टियोमलेशिया हो जाता है, फ्लेक्सिबल हड्डी कमज़ोर हो जाती है, क्षणभंगुर हो जाती है, ठीक है। तो क्या होता है ये सूखा। अब तीन का यहाँ पे बी, ठीक है, तीन का बी कहाँ पे है, तो दोनों में देखिए वही चीज़ कॉमन दी गई है, तो अभी तो यहाँ पे मतलब कंफर्म करना उचित नहीं होगा, ठीक है। अब यहाँ पे हम तीसरा ऑप्शन देखते हैं, दो ऑप्शन पे तो कंफर्म नहीं कर पाए, हालांकि ये तो दोनों गलत हो गए। अब यहीं पे हमें कंफ्यूजन है, तो अब इस बार कंफ्यूजन ख़त्म हो जाएगा। अब बचा कौन, विटामिन बी, ठीक है। अब बी देखिए बेरी बेरी, तो अब यहाँ पे एक का सी हो गया, एक का सी, तो यह मतलब डी कंफर्म हो गया ना, ऑप्शन डी यहाँ पे आपका राइट होगा। और यहाँ पे विटामिन जो के है, इससे क्या हो, नवजात शिशुओं में रक्त संबंधी बीमारी हो जाती है। आपने देखा होगा अस्पताल में अगर ड्यूटी करते होंगे तो विटामिन के का इंजेक्शन लगाया जाता है बच्चे के मिडिल यहाँ पे थाई में, तो ठीक है, ऑप्शन डी यहाँ पे फ्रेंड्स राइट होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर सत्रह पढ़ें, क्वेश्चन नंबर सत्रह को। लौह की कमी से होने वाला रोग, लौह की कमी से होने वाला रोग कौन सा है फ्रेंड्स, बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर। लौह की कमी से होने वाला रोग कौन सा है?
देखिए फ्रेंड्स रिकेटस, पोलियो, स्कर्वी नहीं, यह गॉइटर, यहाँ पे गॉइटर होगा, ठीक है, ऑप्शन सी यहाँ पे राइट होगा, गॉइटर। चलिए फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर यहाँ पे एटीन है, पढ़ें थायमीन कौन सा विटामिन है। थायमीन, ठीक है, आपको पता होना चाहिए कि थायमीन कौन सा विटामिन है। तो देखिए थायमीन क्या है friends, vitamin B one, vitamin B one thiamine होता है और विटामिन बी टू राइबोफ्लोविन होता है। विटामिन जो बी सिक्स है फ्रेंड्स ये पायरिडॉक्सिन है और विटामिन सी एस्कॉर्बिक एसिड होता है। विटामिन सी का जो रासायनिक नाम है वो एस्कॉर्बिक एसिड है, इसका नाम है पायरिडॉक्सिन और ये फ्रेंड्स क्या होता है थायमीन और ये होता है राइबोफ्लोविन, ठीक है। तो यहाँ पे पूछा गया थायमीन कौन सा विटामिन है, तो ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, क्वेश्चन नंबर यहाँ पे उन्नीस है, पढ़ें क्वेश्चन नंबर उन्नीस को और आंसर दें कि निम्नलिखित में से किस विटामिन की कमी के कारण मसूड़ों में रक्त आता है और दांत हिलने लगते हैं। अब ये तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है फ्रेंड्स, सभी को पता होना चाहिए, ठीक है। तो बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर। निम्नलिखित में से किस विटामिन की कमी के कारण मसूड़ों में खून आता है, तो ये देखिए विटामिन सी, ठीक है, इसकी कमी के कारण क्या होता है कि मसूड़ों में खून आने लगता है, मसूड़ों से खून आने लगता है और दांत हिलने लगते हैं। तो ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट होगा। अब चलिए ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन है, इसको भी पढ़ लेते हैं कि निम्नलिखित में से विटामिन बी ट्वेल्व प्रचुर मात्रा में किस में पाया जाता है। ये देखिए सभी को पता होना चाहिए फ्रेंड्स, जो विटामिन बी ट्वेल्व है ये इसमें कोबाल्ट पाया जाता है फ्रेंड्स, ठीक है। अब ये प्रचुर मात्रा में किस में पाया जाता है, किस फल में पाया जाता है, देखिए तरबूज, दूध, सेब और काजू, ठीक है, ये सब चीज़ें दी गई हैं। तो यहाँ पे प्रचुर मात्रा की बात की गई है कि बहुत ज़्यादा अधिक मात्रा में किस में पाया जाता है, विटामिन बी ट्वेल्व। तो देखिए फ्रेंड्स ये विटामिन बी ट्वेल्व जो है सबसे अधिक मात्रा में दूध में पाया जाता है, ठीक है, कंफर्म हो गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन। आप पढ़ें twenty one, question number twenty one को और फिर आंसर दें कि निम्नलिखित में से किस तत्व का संबंध दांतों की विकृति से विकृति के साथ है। अब आपको बताना है फ्रेंड्स, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। निम्नलिखित में से किस तत्व का संबंध दांतों की विकृति के साथ है, बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर फ्रेंड्स। इक्कीस नंबर यहाँ पे फ्लोरीन होगा फ्रेंड्स, ठीक है, ऑप्शन बी। इसकी कमी से क्या होता है, फ्लोरीन की कमी से फ्रेंड्स दांत चितकबरे हो जाते हैं, ठीक है। चलिए बाईस नंबर क्वेश्चन है, रक्त स्कंदन में सहायक विटामिन कौन सा है। रक्त के स्कंदन अर्थात रक्त का थक्का जमने में सहायक विटामिन पूछा गया है, ठीक है, कौन सा विटामिन है जो सहायता करता है रक्त के जमने में, तो विटामिन के, ठीक है, विटामिन के सहायता करता है, ठीक है, इसे नेप्थोक्विनोन कहा जाता है, विटामिन के को नेप्थोक्विनोन कहा जाता है, रासायनिक नाम इसका नेप्थोक्विनोन है और इसका रेटिनॉल है, विटामिन ई का रेटिनॉल है। विटामिन सी जो है फ्रेंड्स इसे एस्कॉर्बिक एसिड कहा जाता है, ठीक है, जो अभी आपने पढ़ा था ऊपर क्वेश्चन में, ठीक है, दांत हिलने लगते हैं, मसूड़ों से खून आने लगता है विटामिन सी की कमी के कारण। तो यहाँ पे रेटिनॉल होता है, इससे फ्रेंड्स क्या होता है, नाइट ब्लाइंडनेस हो जाती है, विटामिन ए की कमी से नाइट ब्लाइंडनेस हो जाती है अर्थात रतौंधी रोग हो जाता है। और इससे क्या होता है, एस्कॉर्बिक एसिड, ठीक है, इसका रासायनिक नाम होता है एस्कॉर्बिक एसिड, ये खट्टे फलों से हमें प्राप्त होता है। और विटामिन के, ठीक है, ये क्या होता है, इसकी कमी से खून में रक्त का थक्का नहीं बनता है, ठीक है। अगर आपके कहीं चोट लग जाए तो रक्त का थक्का नहीं बनेगा, अगर जब तक आपके विटामिन की कमी है, विटामिन के की। और देखा होगा जो हीमोफीलिया के जो मरीज होते हैं उनमें भी रक्त का थक्का नहीं बनता है। अब विटामिन ई जो है फ्रेंड्स, इसे सौंदर्य का विटामिन कहा जाता है, ब्यूटी विटामिन के नाम से भी जाना जाता है, और इसे बांझपन के लिए भी जिम्मेदार माना जाता है। अगर विटामिन ई की कमी होती है तो प्रजनन क्षमता कमजोर हो जाती है। तो यहाँ पे विटामिन ई से टोकोफेरॉल कहा जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर यहाँ पे तेईस है। पढ़ें क्वेश्चन नंबर तेईस को, ट्वेंटी थ्री, और बताएं क्या होगा इसका right answer. Question number twenty three, पढ़ ले को ट्वेंटी थ्री को, फिर आंसर दें कि जीरोप्थैल्मिया एक हीन जनता रोग है या किसकी कमी के कारण होता है। जीरोप्थैल्मिया बताएं फ्रेंड्स, जीरोप्थैल्मिया किसकी कमी के कारण होता है, ठीक है। ट्वेंटी थ्री है, तो देखिए विटामिन ए की कमी के कारण होता है जीरोप्थैल्मिया, ठीक है। चलिए चौबीस नंबर क्वेश्चन पढ़ते हैं। मानव शरीर में संक्रमण को रोकने में आ, मदद करने वाला विटामिन कौन सा है? संक्रमण को रोकने में मदद करने वाला विटामिन कौन सा है फ्रेंड्स? देखिए इस तरह के क्वेश्चन कंफ्यूजन पैदा कर देते हैं फ्रेंड्स। मानव शरीर में संक्रमण को रोकने में मदद करने वाला विटामिन कौन सा है? तो देखिए यहाँ पे विटामिन ए होगा आपका, ठीक है, रेटिनॉल, ये संक्रमण को रोकने में मदद करता है। चलिए क्वेश्चन नंबर यहाँ पे अब पच्चीस नंबर, क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, पढ़ें क्वेश्चन नंबर पच्चीस को और आंसर दें। सही सुमेलित है, कौन सा सही सुमेलित है? देखिए विटामिन बी वन थायमीन, ये क्या होगा? बेरी बेरी, ये तो सही सुमेलित है फ्रेंड्स। और देखिए यहाँ पे विटामिन डी, ये भी बिल्कुल सही सुमेलित है, ठीक है, पच्चीस नंबर में। और यहाँ पे देखिए नियासिन फ्रेंड्स, ये भी सही सुमेलित है। बट यहाँ पे जो विटामिन के है ना, या बंध्या का बंध्यापन, ये फ्रेंड्स गलत है, ठीक है, विटामिन के नहीं होगा, विटामिन ई होगा फ्रेंड्स, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन सी आपका राइट होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर यहाँ पे छब्बीस है, किस विटामिन की कमी के कारण बेरी बेरी रोग हो जाता है? तो विटामिन बी वन की कमी के कारण क्या होता है? बेरी बेरी रोग हो जाता है। ऑप्शन यहाँ पे डी आपका राइट होगा। तो चलिए फ्रेंड्स ये क्वेश्चन नंबर कौन था, सॉरी यहाँ पे ट्वेंटी सिक्स, ठीक है, छब्बीस नंबर क्वेश्चन था। चलिए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन है, सत्ताईस नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा आयोडीन का सर्वोत्तम स्रोत होता है? आयोडीन का स्रोत बताना है फ्रेंड्स, जो आयोडीन का सबसे ज्यादा स्रोत कौन सा है, अच्छा स्रोत कौन सा है, सत्ताईस नंबर क्वेश्चन का। तो यहाँ पे देखिए शैवाल जो होते हैं फ्रेंड्स, एल्गी वगैरह होते हैं, शैवाल होते हैं, ये फ्रेंड्स क्या होते हैं कि आयोडीन के अच्छे स्रोत होते हैं शैवाल, ठीक है, समुद्र वगैरह में जो पाए जाते हैं शैवाल, ये फ्रेंड्स बहुत ही अच्छे सर्वोत्तम स्रोत होते हैं किसके, आयोडीन के। चलिए अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन को देखते हैं कि बच्चों के अंगों की जो अस्थियां मुड़ जाती हैं यदि कमी हो तो, ये किसकी कमी के कारण फ्रेंड्स बच्चों की जो अस्थियां हैं वो टेढ़ी मेढ़ी हो जाती हैं, मुड़ जाती हैं। देखिए अभी आपने पढ़ा भी है क्वेश्चन में और ये सिंपल क्वेश्चन है, ठीक है, कई बार आपने पढ़ा होगा, रिपीटेड क्वेश्चन है। बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर, किसकी कमी के कारण ऐसा होता है। तो देखिए विटामिन डी की कमी के कारण क्या होता है, हड्डियां मुड़ जाती हैं, टेढ़ी मेढ़ी हो जाती हैं, जिसे रिकेटस भी कहा जाता है फ्रेंड्स, ठीक है। तो अभी हमने बताया था विटामिन बी वन थायमिन, इसे बेरी बेरी रोग हो जाता है। विटामिन ई जो है इसे टोकोफेरॉल कहा जाता है फ्रेंड्स, इसकी कमी से बंध्यापन जिसे कहा जाता है बांझपन हो जाता है, ठीक है, इसे ब्यूटी विटामिन भी कहा जाता है। और रेटिनॉल जो है फ्रेंड्स, ठीक है, ये जीरोप्थल्मिया भी इसको कहा जाता है, ठीक है, जीरोप्थल्मिया रोग भी हो जाता है। विटामिन ए की कमी के कारण रतौंधी रोग भी हो जाता है, ठीक है, रतौंधी। और फ्रेंड्स इसकी कमी के कारण क्या होता है, अभी आपने पढ़ा था, संक्रमण से बचाव भी करता है फ्रेंड्स, ठीक है, शरीर को संक्रमणों से बचाता है ये। चलिए अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर उनतीस, पढ़े ट्वेंटी नाइन नंबर क्वेश्चन को। वह धातु कौन सी है जो विटामिन बी ट्वेल्व की एक घटक है? अभी आपने पढ़ा था फ्रेंड्स, मैंने ऊपर बताया था ये क्वेश्चन, ठीक है, विटामिन बी ट्वेल्व की घटक मानी जाती है। मैंने कहा था ना फ्रेंड्स, अभी जस्ट दो चार क्वेश्चन के ऊपर ही हमने पढ़ाया था। बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर, वह धातु कौन सी है जो विटामिन बी ट्वेल्व की घटक मानी जाती है? तो देखिए यहाँ पे कोबाल्ट है, ठीक है, मैंने बताया था कि विटामिन बी ट्वेल्व में कोबाल्ट पाया जाता है, ठीक है, यहाँ पे ऑप्शन ए आपका राइट होगा। चलिए अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर यहाँ पे विटामिन ए को के रूप में जाना जाता है, किसके रूप में जाना जाता है? मैं फ्रेंड्स मैंने बार बार कई बार आ, इसका रिपीटेशन किया है, कई बार इसे रिपीट किया है, अभी जस्ट अभी हमने रिपीट किया कि विटामिन ए का रासायनिक नाम क्या होता है। तो देखिए फ्रेंड्स विटामिन ए का जो रासायनिक नाम होता है वो रेटिनॉल, ठीक है, विटामिन ए को रेटिनॉल के नाम से भी हम जानते हैं। ऑप्शन डी यहाँ पे फ्रेंड्स राइट होगा। चलिए हम अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर यहाँ पे इकतीस है, पढ़े क्वेश्चन नंबर इकतीस को। निम्नलिखित में से कौन सा स्कर्वी रोग के इलाज में उपयोगी है? स्कर्वी रोग के इलाज में कौन सा उपयोगी है फ्रेंड्स? एस्कॉर्बिक एसिड किसमें पाया जाता है फ्रेंड्स? आंवला में, भरपूर मात्रा में आंवला में क्या पाया जाता है फ्रेंड्स? विटामिन सी पाया जाता है, ठीक है। तो ये क्या है, स्कर्वी रोग के इलाज में उपयोगी है, ठीक है, इकतीस नंबर का यहाँ पे बी। चलिए अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर यहाँ पे बत्तीस, ठीक है, थर्टी टू, पढ़ें क्वेश्चन नंबर थर्टी टू को। किस विटामिन की कमी होने पर प्रसार प्रणासी रक्ताल्पता, जिसे कहते हैं घातक रक्ताल्पता कहा जाता है फ्रेंड, ठीक है, प्रणासी रक्ताल्पता हो जाती है, जिससे प्राण भी आपके जा सकते हैं, इतनी ज़्यादा खून की कमी। ये कहा जा रहा है कि किस विटामिन की कमी कारण ऐसा होता है। तो मैंने आ, कई बार अपने वीडियो में बताया फ्रेंड्स कि किस विटामिन की कमी कारण ऐसा होता है।
ठीक है, तो आप बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर। तो यहाँ पे देखिए विटामिन जो होगा वो बी ट्वेल्व होगा। विटामिन बी ट्वेल्व की कमी के कारण क्या होता है, घातक रक्ताल्पता, बहुत ज़्यादा खून की कमी, ठीक है, इससे आपके प्राण भी जा सकते हैं। तो यहाँ पे ऑप्शन सी आपका राइट होगा। ठीक है, विटामिन बी ट्वेल्व, इसे साइनाकोबालामिन भी कहा जाता है। ठीक है, अब यहाँ पे क्वेश्चन नंबर जो तैंतीस है, आप इसे देख लें। पहले आप ये जो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि विटामिन सी है, या एस्कॉर्बिक एसिड होता है, vitamin B six pyridoxine, vitamin B five pantothenic होता है। ठीक है, अब यहाँ पे हम क्वेश्चन नंबर तैंतीस है, थर्टी थ्री, आप इसे पढ़ लें फिर आंसर दें। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, ये रहा क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, आप अच्छे से पढ़ें। देखिए जितना हो सके फ्रेंड्स आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट बॉक्स में आंसर दें। और फ्रेंड्स जो भी कैंडिडेट ऑनलाइन क्लास लेना चाहता है फ्रेंड्स, तो आप हमारे इस नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। हमारा नंबर है eight double zero nine zero three one six eight zero. ठीक है, ये हमारा व्हाट्सएप ग्रुप नंबर है। और फ्रेंड्स अगर आप हमें डायरेक्ट कॉल करके संपर्क करना चाहते हैं तो आप इस नंबर पे कॉल कर सकते हैं, seven nine eight five four seven three zero four two. ठीक है, आप इस नंबर पर डायरेक्ट कॉल करके भी हमसे संपर्क कर सकते हैं। ठीक है, उन्यासी पचासी सैंतालीस तीस बयालीस, इस नंबर पर संपर्क करके हमसे पूछ सकते हैं। फ्रेंड्स हमारी ऑनलाइन क्लास की जो फीस है वो दो हज़ार रुपये है। ठीक है, और ये पूरे कंप्लीट कोर्स के लिए, ANM के पूरे कंप्लीट कोर्स के लिए दो हज़ार रुपये फीस है। और फ्रेंड्स जो ANM का जो एग्जाम होना है वो फरवरी, लास्ट फरवरी या मार्च तक एग्जाम होगा। ठीक है, तो आपके लिए, आपके पास काफ़ी अच्छा समय है तैयारी के लिए। अगर आप बेहतर तैयारी करना चाहते हो तो आप ज़रूर संपर्क करें फ्रेंड्स। ठीक है, अगर सिलेक्शन लेना चाहते हैं, ठीक है, क्योंकि जो वैकेंसी है फ्रेंड्स पाँच हज़ार दो सौ प्लस वैकेंसी दी गई है, ये रेगुलर वैकेंसी है। अगर आप सिलेक्शन लेना चाहते हैं तो ज़रूर संपर्क करेंगे फ्रेंड्स, सिलेक्शन की गारंटी है। अगर आप पढ़ेंगे, आप मेहनत करेंगे हमारे साथ में तो हंड्रेड परसेंट हम सिलेक्शन की गारंटी लेते हैं। चलिए फ्रेंड्स पढ़ें क्वेश्चन को। नींबू में खटास किस चीज़ की कमी से होती है? नींबू में खटास किस चीज़ की कमी से होती है फ्रेंड्स बताएं। एसिटिक अम्ल, टार्ट्रिक अम्ल, एस्कॉर्बिक अम्ल या फिर साइट्रिक अम्ल, बताएं फ्रेंड्स। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। नींबू में जो खटास होती है वो फ्रेंड्स साइट्रिक एसिड की वजह से होती है। क्या होता है? साइट्रिक एसिड। ठीक है, ऑप्शन डी यहाँ पे आपका राइट होगा। चलिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर यहाँ पे थर्टी फोर, चौंतीस नंबर क्वेश्चन है। विटामिन ई विशेषतः किसके लिए महत्वपूर्ण होता है? बताना है फ्रेंड्स आपको, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है और आपने कई बार पढ़ा होगा और मैंने भी फ्रेंड्स अभी जस्ट अभी आपको बताया है। ठीक है, और कई बार बताया है कि विटामिन ई किसके लिए महत्वपूर्ण होता है। देखिए दांतों के विकास के लिए, कार्बोहाइड्रेट के उपापचय के लिए, लिंग ग्रंथियों की सामान्य सामान्य क्रिया में या उपकला एपिथेलियल ऊतकों के सामान्य स्वास्थ्य के लिए। नहीं फ्रेंड्स, यहाँ पे ऑप्शन यहाँ पे सी राइट होगा, लिंग ग्रंथियों के सामान्य क्रिया के लिए। ठीक है, विटामिन ए यहाँ पे थर्टी फोर, ठीक है, या फिर उपकला ऊतकों के सामान्य स्वास्थ्य के लिए।
तो यहाँ पे फ्रेंड्स ऑप्शन सी आपका राइट होगा, ठीक है, ऑप्शन सी आपका राइट होगा। चलिए question number thirty five, question number thirty five है, आप इसे पढ़ लें। थर्टी फाइव को आप अच्छे से पहले पढ़ लें फिर आंसर दें, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। स्कर्वी रोग किस अंग में होता है? जो स्कर्वी रोग होता है वो किस अंग में होता है? यकृत, जिगर, केश, चर्म, नेत्र, कहाँ पर होता है ये? पैंतीस नंबर क्वेश्चन है। देखिए फ्रेंड्स ये चर्म में होता है, ठीक है, ऑप्शन डी यहाँ पे आपका राइट होगा। छत्तीस नंबर क्वेश्चन को आप पढ़ें, थर्टी सिक्स, कि निम्नलिखित में से किसके अंतर्गत नेशनल आयरन प्लस इनिशिएटिव अर्थात N I P I, national iron plus initiative कार्यक्रम का संचालन किया जा रहा है? ये फ्रेंड्स किसके अंतर्गत किया जा रहा है? थर्टी सिक्स नंबर है, छत्तीस नंबर बताएं। बहुत ही सिंपल सिंपल क्वेश्चन है फ्रेंड्स, आप लोग जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट बॉक्स में आंसर दें। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे ऑप्शन सी राइट होगा, राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के अंतर्गत किया जा रहा है। ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट होगा, राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन। चलिए लास्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, आप लास्ट क्वेश्चन को आप अच्छे से देख लें, पढ़ लें, फिर आंसर दें, ठीक है। ये सिंपल क्वेश्चन है, लास्ट क्वेश्चन एन आई पी आई, ठीक है। एन आई पी आई कार्यक्रम के अंतर्गत सही हितग्राही समूह कौन से हैं, बताएं फ्रेंड्स, गेस करें। एन आई पी आई कार्यक्रम के अंतर्गत सही हितग्राही जो समूह है वो कौन से हैं? तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे क्या होगा, सी, सी नंबर आपका राइट होगा, दो, तीन और चार, ठीक है। पाँच से दस वर्ष के बच्चे, दस से उन्नीस वर्ष के किशोर और किशोरियाँ, और बीस से उनचास वर्ष की प्रजनन आयु वर्ग की महिलाएं, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन सी आपका राइट होगा। फ्रेंड्स मैंने अभी आपको बता दिया है, ठीक है, कि ये फ्रेंड्स हमारा लास्ट क्वेश्चन है। और फ्रेंड्स कोई भी कैंडिडेट है जो भी ऑनलाइन क्लास लेना चाहता है फ्रेंड्स, पेड क्लास लेना चाहता है, वो हमें इस नंबर पर संपर्क कर सकता है, सेवन नाइन एट फाइव, ठीक है, four seven three zero four two, ठीक है। इस नंबर पर आप हमसे संपर्क कर सकते हैं ऑनलाइन क्लास लेने के लिए। और हमारी ऑनलाइन क्लास की जो फीस है वो आपको पता है, दो हज़ार रुपये है पूरे कंप्लीट कोर्स के लिए। और फ्रेंड्स देखिए जो भी कोर्स पढ़ाया जाएगा, जो भी क्लास आपको मतलब दी जाएगी, उसकी हम कॉपी भी देंगे, मतलब कि उसकी पीडीएफ भी आप तक प्रोवाइड की जाएगी, ठीक है। और विद एक्सप्लेन के साथ पीडीएफ आपको दी जाएगी, ठीक है। जितना भी जो भी पढ़ाया जाएगा सब कुछ आपको दिया जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.